प्रगती टीचर असोशियेशन ने कोरोना काल को देखते हुए मास्कों का वितरन किया आगरा में प्रोग्रेसिव टीचर असोशियेशन ने मास्क वा सैनिटाइजर का वितरन किया और लॉक 5 की गाइडलाइन आने के बाद 15 अक्टुवर से स्कूल वा कॉलेज खुलने की समवावना है बच्चों के स्कूल जाना प्रारंब हो जाएगा ऐसे में बच्चों में संकर्मन फैलने के कारण खत्रा बहुत रहेगा जिसको देखते हुए आगरा प्रगती टीचर असोसियेशन ने बोधरा इस्तित शान्तिवन स्कूल में मास्क सैनिटाइजर का वितरन किया प्राविवावकों को बच्चों के बचाव हैतु पूर्ण संख्या में जागरु किया इस अफसर पर उपस्तित संस्तापक डॉक्टर सुनील उपाध्याय अध्यक्ष मोहिद दिख्षित अंकुर जैन कारिक्रम संयोजग शान्तिवन स्कूल के डारेक्टर विजेन शर्मा आधी लोग उपस्तित रहे विनोध कुमार आगरा समाचार 24 जैसा कि देश के समग्र विकास के लिए अच्छी शिक्षा की आवाश्यक्ता है वैसे ही देश के समग्र स्वास्त के लिए विद्यारतियों को स्वस्त रहना और पोबिट से बचना बहुत ज़रूरी है अगले दो तीन महीने तक चलेगा हर शनीवार और इत्वार को बिन भिन विद्यालाओं में यूनिवर्स्टीज में और एजुकेशन पॉइंट्स पर हम लोग जाएंगे और अग्राकों को और विद्यारतियों को ये बताएंगे कि कोरोना से कैसे बरत बचाप करा जाए हमारे यह सभी बच्चों को सनिवार और इत्वार के लिए प्रोग्राम रखा गया कि अलग अलग स्कूलों में जाके बच्चों को ये सिखाया जाए कि कि किस तरीके से कोबिट-19 वाले इस पेंडेमिक सिच्वेशन में अपने आपको सेफ रखना है इसके लिए सभी को मास स्क लगाना जरूरी है और सेनिटाइजर हो सके तो अपना सेनिटाइजर अपने पास रखें जिससे बार बार उसे आतों को सानिटाइज किया सके इस माहमारी से बचने के लिए बच्चे बहुत ही इंपोर्टेंट हैं उनको यह अभिवाबकों के द्वारा शिक्षकों के के द्वारा यह सभी जनों के द्वारा ये ग्यान देना चाहिए उनको ये पर्चे कराना चाहिए कि किस तरीके से महामारी के दोर में अपने आपको बचा जा सकते आग्राव प्रोग्रेसिव पीछर एस्विन का संस्टा पक्वा कर सही हो जाग आज जैसा कि आप जानते हैं अनलोग फाइब चालू हो गया है और अनलोग फाइब विध्याले स्कूल अधर से संस्ताव खोल जा रहा है संबाब ना है कि 20 सक्टुबर से आगरामे भी विध्याले खोल जाएंगे ऐसे में बच्चों की सच्चा सब्यों पर को देखती हुए हम लोग होने जब अलगला स्कूलों में जाकर अईवाओ को भलाना चालू किया है और उन्हें ये समझाय जा रहा है कि बच्चों को जब वह स्कूल đến है तो बच्चों को क्या सिखा है क्या नहीं हमने तीन बातों कर जोड़ दिया है यह तीन बाते बच्च जरूर फॉलो जो करें पहला कि बच्चों को सिखाएं दोगाई दूरी बहुत जरूरी है दूसरा बच्चों को मास कैसे लगाएं कि रस्ते में आचाने जब घर से पहने तो घर पर ही उठा रहें और तीन सबसे मैंत पूल बात यह है कि बच्चे इस बात पर विश्याद ध्यान दें कि दूसरों से हाथ में मिलाएं और दूसरी चीजियों को बाहर जाते हुए टच ना करें आज इसी के तैथ हम लोग जगे जगे अज़ा वकूं समझा रहे हैं